हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू मै चैनल, जो एक परकार का अनाज है, इसकी तासीर ठंडी होती है, पुराने जमाने से ही इसका उप्योग किया जाता रहा है, और स्वास्थे की दिश्टी में यह एक उत्तम परकार का अनाज है, इसके उप्योग से कई शारिरिक रोगों का धान किया जा सकता है, क्योंकि इसमें पौश्टिक तत्मों का भरपूर भंडार होता है, इसमें कार्भो हाइडरेट, घुलनशील और आघुलनशील फाइबर, सोडियम, विटामिन, खनिच बदार्थ, अमीनो एसिड और फैटी एसिड के अलावा, जो में सिलेनियम, आइ तक नियंतरण में किया जा सकता है, जिसके कारण हिर्दे संबंदी समस्या, उच्छ रक्त चाप और हार्ट अटेक से बचा जा सकता है, जो में एंटी कैंसर गुन पाये जाते हैं, इसके नियमित सीवन से कैंसर के लक्षनों को कम किया जा सकता है, साथ ही भोईश्य में किस इसमें अच्छी मात्रा में घुलन शिल्फाइबर मौजूद होता है जिसके कारण इंसुलीन का उत्पादन अधिक होता है और डाइबिटीज के लक्षन कम होते हैं। जो में कई पोशक तत्व ऐसे हैं जैसे कि केल्शियम, मेगनीज, कौपर, आदी ये सभी पोश्टिक तत्व हड्डियों और दातों के स्वास्ते के लिए अति उत्तम हैं। इसलिए इनकी मजबूती और सुरक्षा के लिए हमें इसका प्रयोग करना चाहिए। फाइबर की अच्छी मात्रा होनी के कारण ये हमारी पाचन परणाली को स्वस्ट बनाता है जिससे पेट की समस्याएं दूर होती हैं ये कब्च दूर करने और मल को आसानी से बाहर फैकने में मदद करता है। नियमित रूप से जौ का पानी सेवन करने से पेशाब खुल कराता है और मूत्र समन्दी रोग या इनफेक्शन दूर होते हैं। इसके अलावा जौ का सेवन से तवचा का स्वास्थे अच्छा होता है। इसमें मौझूद एंटी ऑक्सिडन स्किन इनफेक्शन को दूर करने और प्राकर्तिक सौंदरिया में निखार लाता है। जौ के आटे का पेश्ट फीस पैक के रूप में भी आप कर सकते हैं। जिससे तवचा में निखार, फोड़े, फुनसी, दागदबों को मिटाने और तवचा में ठंडक और चमकदार बनाता है। जौ का सेवन हमारे बालों के स्वास्थे के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें कुछ ऐसे विटामिन्स पाए जाते हैं जो कि बालों को घना, काला, चमकदार और लंबे बनाने में काफी सहायक है। जौ में कुछ ऐसे घटक भी पाये जाते हैं जिसके कारण पूरुश और महीला दोनों की नपुशकता का इलाज करते हैं। गरवती महिलाओं के लिए ये एक अच्छा आहार है क्योंकि जौ में सभी परकार के पौशक तत्व मौजूद होते हैं जो कि शिशो के विकास तता मा और बच्चे दोनों के स्वास्थे के लिए बहुत आवशक है। साथ ही गरवस्ता के दोरान आई हुई कमजोरी को ये दूर करता है जो के नियमित परियोग से पित की पत्री और गुर्दे की पत्री को बनने से रोका जा सकता है। ये गुर्दे को साफ करके गुर्दे के स्वास्थे को बढ़ाने के लिए अति उत्तम आहार है। जो में आईरन भरपूर मात्रा में होता है जिससे शरीर में खोन की कमी को दूर किया जा सकता है। अस्तमा और सांस से समन्दित रोग में इसका उपयोग लाबकारी है। ये अलर्जी को दूर करने में भी काफी सहायक है। जो में उच्च कोटी का फाइबर, विटामिन्स, खनिच पदार्त और प्रोटीन अच्छी मात्रा में होते हैं। इसलिए ये शरीर से फाल्तों की चर्वी हटाता है तथा मोटापा और वजन कम करने में काफी सहायक है। जो का उपयोग विभिन रूप में किया जा सकता है। इसके बीजों का सूप बना कर पिया जा सकता है। इसकी रोटी, दलिया, खिचडी, उपमा, ब्रेड उपयोग में लाए जा सकते हैं या जो का पानी भी पिया जा सकता है। इसे चावल के विकल्प के रूप में भी हम खा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।